SSC GD की जो है वो फॉर्म आ चुकी है और अगर आप इसमें जो है वो रिजर्वेशन बेनिफिट लेना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास एक वैलिड Domicile Certificate होना चाहिए। ओके, तो ये Domicile Certificate क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। और अगर आप जो है वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में आए हो तो उस केस के लिए भी क्या आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलेगा या नहीं, वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So watch this video till end ताकि आपकी जो भी डाउट्स होगी वो सारी क्लियर हो जाएंगी। तो देखो इसमें जो है वो सबसे पहली बात कि यहाँ पे जो है वो last date of form filling पहले याद रखना है आपको। क्यों last date of form filling याद रखना है? क्योंकि आपका जो सर्टिफिकेट्स है वो इस डेट से पहले बन जाना चाहिए, तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस बात के लिए जो है वो last date of form filling आप याद रखना, वरना बाद में आपको लेटर स्टेजेस में प्रॉब्लम हो सकती है। अब देखो यहाँ पे जो है वो जो भी गाइडलाइंस आई है तो उसको मैं आपको बहुत ही अच्छे से बता देता हूँ। तो देखो यहाँ पे जो है वो क्लियरली लिखा गया हुआ है, ये जो आप पेज नंबर थ्री पे आओगे और यहाँ पे आप पढ़ोगे, ये जो थर्टी थ्री नंबर में लिखा गया हुआ है कि इसको मैं आपको समझाता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखो इसमें लिखा क्या गया हुआ है कि वैकेंसीज जो है वो स्टेट और यूनियन टेरिटरी वाइज आई है, तो कैंडिडेट को सबमिट करना है अपना एक डोमिसाइल या फिर पीआरसी यानी permanent residential certificate of the state और union territory indicated by them in the online form. तो आप जो है वो फॉर्म फिलअप करते समय जो भी अपना स्टेट या फिर डिस्ट्रिक्ट आप जो भी फिलअप कर रहे हो उसका आपके पास एक Domicile Certificate या फिर prc Certificate होना ही चाहिए। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय अगर आपके पास नहीं होता है तो फिर आप जो है वो डिटेल में मेडिकल एग्जामिनेशन में मीन्स आप इंटर नहीं कर पाओगे, मीन्स आपका मेडिकल नहीं होगा। तो बिफोर मेडिकल आपके पास जो है वो एक, अ, पीआरसी, ओके, पीआरसी या फिर डोमिसाइल, कुछ जगह जो है वो जैसे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट कहते हैं, इसे हिंदी में जो है वो कुछ जगह निवास प्रमाण पत्र कहते हैं, निवास प्रमाण पत्र या फिर आवासीय प्रमाण पत्र। ओके, तो ये सभी जो है वो आवासीय, अ, प्रमाण पत्र या फिर पीआरसी या फिर Domicile Certificate, तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट डिफरेंट नामों से इसे जाना जाता है। तो आपके पास ये होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं होता है तो फिर आपको जो है वो मेडिकल में नहीं जाने दिया जाएगा। और उसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, if a candidate, candidate produces domicile और PRC issued by a state other than the state mentioned in her his or her application, he shall not be allowed to change the state at the time of document verification. तो अगर आपने जो है वो लेट सपोज कि आप यूपी से बिलोंग करते हो और आपने जो है वो यूपी का अपना, अ, फॉर्म फिलअप करते समय लिखा है, लेकिन जब डीवी हो रही है तो आप जो है वो अगर गुजरात चले जाते हो और आप गुजरात का अगर देते हो कि मेरे पास गुजरात का Domicile Certificate है, तो ये वैला-, वैलिड नहीं है, ये अलाउड नहीं होगा और आपको सीधे जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इसलिए जो है वो बहुत ध्यान से आपको फॉर्म फिलअप करना है और ताकि आपको जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब ये।
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद ज़रूर कर लो, आचार्य प्रशांत।
आ गई कि अगर आप जो है वो ऑल ओवर इंडिया में अगर आप एक ही जगह से हो, आप पले बढ़े एकदम एक ही जगह से हो, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जो Candidates अदर स्टेट से हैं या फिर जिन्होंने अपने जो है वो कभी भी अपना जो है वो चेंज किया है अपना एड्रेस, या फिर उनके माँ बाप ने जो है वो अपना जगह बदला है, तो उस वजह से उन्हें भी कई बार चेंज करना पड़ता है। तो मतलब बचपन आपका जन्म कहीं और हुआ, आप पढ़े लिखे कहीं और पे, तो उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि अगर आपके पास जो है वो ये जो आप फोर नंबर पढ़ोगे तो इसमें नेशनलिटी में लिखा हुआ है कि कैंडिडेट जो है वो इंडिया का सिटीजन होना चाहिए और वैकेंसी जो है वो स्टेट और यूनियन टेरिटरी वाइज आई है, तो आपके पास एक डोमिसाइल और PRC Certificate होना चाहिए अगेंस्ट हिज डोमिसाइल स्टेट और यूनियन टेरिटरीज, जिस भी से वो बिलोंग करता है। और इसका क्रूशियल डेट होगा जो कि last date of form filling है, मैंने आपको पहले ही बताया था, चौदह अक्टूबर। अब देखो यहाँ पे जो है वो एक चीज़ और है, ये है उनके लिए जिन्होंने अपना कभी भी एड्रेस चेंज किया है। तो ये देखो कि अगर आपने एड्रेस चेंज किया है तो ये जो 61, 62, 63 ये सभी क्लॉज है, ये उनके लिए ही है। तो देखो अगर आप जो है वो कैटेगरी चेंज किया है आपने, तो आपको जो है वो यहाँ पे क्लियरली मेंशनड है। देखो कि candidate belonging to S C, S T, O B C category और on migration from his original origin state or union territory to another state or union territory will have to make an informed choice whether to get benefit or reservation in state or union territory of origin or to appear as unreserved from the state of migration. तो यानी कि अगर लेट सपोज कि आप जो है वो यूपी से बिलोंग करते हो, ओके, मीन्स अगर आप जो है वो यूपी से बिलोंग करते हो और उसके बाद अगर आपने जो है वो लेट से दिल्ली शिफ्ट किया, दिल्ली शिफ्ट किया आपने, और आपके पास जो है वो मीन्स जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो, सॉरी माइग्रेशन नहीं, मीन्स अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट यूपी का है और अभी आप फॉर्म में अगर दिल्ली भर रहे हो तो उस केस में आपके पास चॉइस रहता है कि आप जो है वो रिजर्वेशन लेना चाहते हो या फिर आप यू आप यू आर कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यू आर कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करना चाहते हो।
तो ये जो है वो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि जो फॉर्म फिलअप है उस, उस वो फॉर्म फिलअप करते समय आपको जो है वो लिखना होगा ये सब चीज़। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि such choices will have to be exercised by candidate in the online application form. No request for change of such option after final submission और correction window of online application form will be entertained by the commission. In case a candidate opts to avail himself of the benefit of reservation from the state of origin, he will have to submit information about district and state union territory of his origin as well as the district and union territory of his domicile in the online application form, uh, and his candidature will be considered from the state or union territory of the origin. तो आपको जो है वो मीन्स ऑप्शन रहेगा जो फॉर्म फिलअप करते समय कि आप जो है वो माइग्रेशन के पहले और बाद में किससे बिलोंग करते हो और आप किसके अगेंस्ट जो है वो रिजर्वेशन लेना चाहते हो। मीन्स अगर आप जो है वो यूपी से ओरिजिन है आपका, तो आप जो है वो यूपी के अगेंस्ट जो है वो रिजर्वेशन ले सकते हो। लेकिन अगर आप सोचोगे कि मुझे दिल्ली के अगेंस्ट मिल जाए तो दिल्ली के अगेंस्ट नहीं मिलेगा, आपको जो है वो दिल्ली के अगेंस्ट जो है वो यूआर कैटेगरी से ही फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। और अगर आपके पास दिल्ली का ही सब कुछ सर्टिफिकेट है तो फिर आपको जो है वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका प्लेस ऑफ बर्थ जो है वो दिल्ली है तो फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आपने बर्थ यूपी में लिया है और आप जो है वो दिल्ली आ रहे हो तो उस केस में आपको यूपी के थ्रू आप जो है वो या तो रिजर्वेशन मिलेगा और या फिर आपको दिल्ली से अगर फॉर्म फिलअप करोगे तो आपको यूआर के तरह जो है वो फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। सो आई होप कि आपको कुछ ये बात समझ में आई होगी। और ये जो है वो अगर आप ऐसा नहीं करते हो, या तो आप यूआर की तरफ फॉर्म फिलअप करो, अगर आपको बहुत झंझट लग रही है तो आप सिंपली जो है वो यूआर की तरफ फॉर्म फिलअप कर दो, और नहीं तो फिर आपके पास जो प्लेस ऑफ बर्थ है वहाँ का आपको मेंशन करना होगा। जो भी आप इस स्टेट डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग कर रहे हो उस स्टेट डिस्ट्रिक्ट से आपकी सर्टिफिकेट है, आपके पास वैलिड Domicile Certificate है, तभी आपको रिजर्वेशन मिल पाएगी। और यहाँ पे देख लो क्लियरली मेंशन है कि form and his candidature will be considered from the state of, और हाँ, such candidates will not be required to submit a domicile certificate from state और union territory of the origin. तो अगर आप जो है वो Domicile Certificate नहीं भी प्रोवाइड करते हो इन दैट केस, मीन्स आपने जो है वो अगर यूपी से दिल्ली आप चले गए हो, ओके, लेकिन अगर आपके पास जो है वो यूपी यूपी का सर्टिफिकेट नहीं है, अभी आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, लेकिन आपने मेंशन कर दिया है फॉर्म में, तो आपको जो है वो Domicile Certificate यूपी का देने का ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो है वो आपको मीन्स फॉर्म फिलअप करते समय मेंशन करना है, वरना जो है वो आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब देखो यहाँ पे जो है वो क्या लिखा हुआ है कि इफ़ अ कैंडिडेट, ये 63 नंबर की मैं बात कर रहा हूँ, if a candidate declares in his online application form that he has migrated from his state or union territory to another state, that is uh, state or union territory of the domicile, and opts not to avail the benefit of reservation from state or union territory of origin, such candidate will be considered at UR category and his domicile state irrespective of his possession of caste certificate. तो आपके पास अगर
मीन्स जैसे वही हम अपना उदाहरण लेते हैं यूपी टू दिल्ली वाला, तो अगर आप जो है वो आपके पास एक ऑप्शन ये ये तो हमेशा ही है कि आप जो है वो यूआर कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करो, तो उसके लिए आपके पास जो है वो कास्ट सर्टिफिकेट अगर नहीं भी रहता है, वो कहीं का कहीं और का भी रहता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो आप यूआर कैटेगरी से हमेशा फॉर्म फिलअप कर सकते हो, लेकिन अगर आप रिजर्वेशन लेना चाहते हो तो आपके पास वैलिड Domicile Certificate होना चाहिए। आप अगर एक ही जगह से हो तो, और अगर आपने अपना स्टेट चेंज किया है तो फिर आपको अपने ओरिजिन स्टेट का डिटेल्स, एड्रेस ये सब भी देना पड़ेगा। तो I hope कि आपको जो है वो ये सब कुछ थोड़ा समझ में आया होगा। और इस वाले को एक बार, इसमें एक पैराग्राफ और है, इसे भी जो है वो लास्ट में मैं आपको बता देता हूँ। ये जो 64 है इसको देखो। If a candidate declares in his online application form that he he or she has migrated from his state union territory to an, of origin to another state union territory and opts to avail the benefit of reservation from his or her state union territory of origin, such a candidate has to produce a caste certificate based on uh, तो उन्हें जो है वो जैसे ये जो अगर यूपी और यूपी से आपने अगर दिल्ली आए तो यहाँ पे आपको जो है वो क्या देना पड़ेगा, कास्ट सर्टिफिकेट। ओके, तो यहाँ पे आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओके, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए और caste based on the union territory of origin. और ये कास्ट सर्टिफिकेट कहाँ का होगा, यूपी का, मीन्स जहाँ से आप माइग्रेट किए हो वहाँ का। Candidate है to produce caste certificate based on the union territory of the origin, failing which has candidate will be considered as an unreserved category from state or union territory of migration. If the however candidate fails to produce the requisite domicile certificate from the domiciled state, his uh, candidature shall be rejected for forfeit. Uh, तो यहाँ पे आपको जो है वो कास्ट सर्टिफिकेट यूपी का देना पड़ेगा और Domicile Certificate जो है वो दिल्ली का देना पड़ेगा। ओके, तो इस बात का आप ध्यान रखना, वरना बाद में आपको जो है वो प्रॉब्लम होगी। ओके, तो फाइनली जो है वो समरी मैं आपको बता दूं तो क्या है कि अगर आप जो है वो नॉर्मल हो, मीन्स एक मैं ले रहा हूँ नॉर्मल केस में कि अगर आप जो है वो एक ही जगह पे जन्म लिया आपने, एक ही जगह पे पढ़ाई की, सब कुछ किया, तो आपको Domicile Certificate ओके और प्लस सेकंड कास्ट सर्टिफिकेट दोनों एक ही जगह का चाहिए। ओके, लेट से कि किसी ने जो है वो यूपी में ही बर्थ लिया और यूपी में ही उन्हें उसने पढ़ाई की, उसका सब सब documents वहीं से है, तो उसको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, वो जो है वो यूपी का ही सब कुछ प्रोवाइड करके उसका काम चल जाएगा। लेकिन एक दूसरा केस हम लेते हैं जिसमें जो है वो एक स्टूडेंट जो है वो यूपी से दिल्ली आया, ओके, और दिल्ली में वो एक तरह से परमानेंट शिफ्ट हुआ है, माइग्रेट किया है, तो उस केस में उसके पास यूपी का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए और दिल्ली का Domicile Certificate होना चाहिए। ओके, तो तभी उस केस में उसे जो है वो वहाँ का रिजर्वेशन मिल पाएगा, और अगर ऐसा नहीं करता है तो उसे जो है वो यूआर कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करना चाहिए। तो होल समरी आपको समझ में आ गई होगी, अगर नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो।
एंड uh, आपने अगर S S C G D की फॉर्म फिलअप की है या फिर करने की सोच रहे हो तो आपके लिए जो है वो बेटर ऑप्शन रहेगा कि आप जो है वो टेस्ट बुक ऐप से अपनी जो है वो तैयारी कर सकते हो।
Thanks for watching.
टेस्ट बुक ऐप है, ऐप भी है और इसे जो है वो आप वेबसाइट पे भी चला सकते हो। तो दोनों ऑप्शन है आपके पास। आप जो है वो ऐप में गूगल प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर लेना और या फिर आप जो है वो अगर आपके पास लैपटॉप है तो इसमें लैपटॉप से भी अपनी तैयारी कर सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे कि टोटल जो है वो अराउंड 901 टोटल टेस्ट हैं और 26 टेस्ट टेस्ट फ्री हैं। तो अगर अभी आपने इसका टेस्ट बुक का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप फ्री में जो है टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हो। और यहाँ पे लगभग तीन लाख स्टूडेंट्स जो है जो अभी करेंटली एक्टिव हैं। और यहाँ पे आप जो है वो देखोगे कि पाँच अलग अलग लैंग्वेजेस में जो है वो आप अटैम्प्ट्स कर सकते हो। और यहाँ पे जो है वो आपको मैं दिखा दूँ कि यहाँ पे प्रीवियस ईयर पेपर्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे पी वाई क्यू आपको मिलेगा और साथ में मॉक टेस्ट भी आप अटैम्प्ट कर सकते हो और सेक्शनल टेस्ट भी हैं। तो अगर मैं पी वाई क्यू की बात करूँ तो पी वाई क्यू जो है वो आप देखोगे कि टोटल जो है वो 2000 कितने साल का है आपके पास, 19, 21 और 22, 23 और 24। ओके, तो तीन से चार साल का आपके पास बहुत ही अच्छा जो है वो एनालिसिस आपको मिल जाएगी। और ये जो 2024 में फरवरी में हुई है उसकी भी आप आपको पेपर मिल रही है। तो आप जो है वो इन सभी को अटेम्प्ट्स कर सकते हो टेस्ट बुक ऐप से। और साथ ही जो है वो टेस्ट बुक का लेकिन आपको जो है वो एक सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है अगर आप जो है वो फुल फ्लेज्ड इसकी तैयारी करना चाहते हो तो उसके लिए जो है वो टेस्ट बुक पास प्रो आपको परचेज़ करना पड़ता है। तो इसकी जो है वो प्राइसिंग डिटेल्स मैं आपको बता दूँ तो देखो इसका जो है वो लाइफ टाइम यानी कि ऑफ़र जो है वो चलते रहता है। ये जो है वो तीन साल के लिए है और ये एक ईयर वाला है। तो एक ईयर वाला आप मत लेना क्योंकि इसमें आपको जो है वो कई बार क्या होता है कि एग्ज़ाम डिले हो गई या एक्सटेंड हो गई तो आप जो है वो प्रॉब्लम में आ जाओगे। तो इसलिए तीन साल वाला लेना आपके लिए रिकमेंडेड रहता है। और एक बेनिफिट और रहती है कि आप जो है वो अदर एग्जामिनेशंस की भी इस ऐप से प्रिपरेशन कर सकते हो। एक बार अगर आप इसका सब्सक्रिप्शन लेते हो तो इसकी प्रिपरेशन कर सकते हो। और इसका अगर आप जो है वो ये वाला कूपन कोड अप्लाई कर दोगे J B Y Y one six तो आपको जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप जो है वो ये कूपन कोड भी अप्लाई करके देख सकते हो, आप जो है वो आपको डिस्काउंट मिलेगी। तो पास प्रो ले लेना, ओके, अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो। और अगर आप जो है वो इसकी सुपर कोचिंग लेना चाहते हो तो वो भी आप एक बार ट्राई कर सकते हो। लेकिन पास प्रो तो टेस्ट सीरीज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। और देखो यहाँ पे आप एसएससी की जितनी एग्जामिनेशन है वो सब भी कर सकते हो। और साथ ही जो है वो अगर आप डिफेंस से रिलेटेड एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हो तो इन सभी एग्जामिनेशंस की भी आप जो है वो टेस्ट सीरीज़ देख सकते हो। सो बहुत ही अच्छा रहता है अगर आप जो है वो प्रिपरेशन फेज़ में हो और टेस्ट सीरीज़ का एक सेट चाहिए तो आप जो है वो वो थ्री इयर्स का एक बार पास परचेज़ करके और जितने एग्जामिनेशंस आपको दिखाई दे रहे हैं वो सभी एग्जामिनेशंस की आप जो है वो यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हो। ओके, सो आई होप कि आपको जो है वो ये बातें समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।